हेलो फ्रेंड्स, जय माता दी। कैसे हैं आप सब? दोस्तों, नौ दिनों का बहुत ही लंबा पर्व आता है नवरात्र। बाकी व्रत हम एक दिन या दो दिन या तीन दिन करते हैं, उसी में अघा जाते हैं, पर नवरात्र ऐसा त्यौहार है जिसमें हम नौ दिन लगातार माता की आराधना करते हैं, उनका पूजन करते हैं और फिर भी हमें ये लंबा नहीं लगता। ये पर्व ध्यान, साधना, जप और पूजन के द्वारा आत्मिक शांति के विकास के लिए प्रख्यात है। घर घर में शुभ मुहूर्त पर अपने अपने हिसाब से माँ दुर्गा की स्थापना की जाती है और उनके सम्मान में व्रत रखे जाते हैं। बहुत से लोग मुझसे अभी भी पूछ रहे हैं, मैंने इतने सारे आपको बताए हैं कैसे पूजन करना है, क्या करना है, फिर भी पूछते हैं सबसे आसान विधि क्या है। तो सबसे आसान विधि शक्ति की साधना के लिए यही है कि भगवती की साधना आप रात को साढ़े ग्यारह बजे के बाद करें और तन और मन से पवित्र होकर विधि विधान से फल, फूल, लाल सिंदूर, लाल चुनरी आदि लेकर के माँ के सामने घी का या सरसों के तेल का दिया जलाएं और ओम दुंग दुर्गाय नमः इस मंत्र का जितना आपकी इच्छा हो उतना जप कर डालें। ये होती है साधना विधि। इसके बाद नौ दिन के बाद लघु हवन और कन्या पूजन करें। अगर आप साधना नहीं करना चाहते, पर्टिकुलर साधना के नियम होते हैं तो उसके हिसाब से देर रात्रि में ही करनी होती है ये गुप्त नवरात्र की पूजा। लेकिन आप नॉर्मल पूजन माता का करना चाहते हैं, मनाना चाहते हैं, तो आप किसी भी समय सुबह चार बजे कीजिए, दिन में कीजिए, लेकिन रेगुलर एक ही टाइम पे आपको पूजन करना चाहिए, ये बहुत ज़रूरी होता है। खासकर महिलाओं के बीच में ये व्रत बहुत ही फेमस है गुप्त नवरात्र का, और इन व्रतों को करने की पीछे मान्यता भी यही होती है कि इंसान का तन, मन और दिमाग की शुद्धि हो जाए। लेकिन एक स्त्री के साथ ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो जाती है कि 28 या 32 दिनों की जो साइकिल होती है मेंस्ट्रुअल पीरियड, उसमें उनके सामने ये 9 दिन जो होते हैं इनके बीच में ही वो हो जाए। अब सवाल उठता है कि अगर पीरियड्स हो गए या माहवारी हो गई तो फिर इस दिन व्रत कैसे करें? क्या महिलाओं को हर महीने होने वाली इस माहवारी के दौरान नवरात्र के व्रत, पूजा, उपासना, ध्यान, साधना आदि करने चाहिए या नहीं चाहिए, और करना है तो क्या-क्या करना है और इससे फिजिकल और मेंटल हेल्थ पर क्या असर पड़ता है? सबसे पहले समझें कि पूजा होती क्या है। जब हम परमात्मा का अभिवादन करते हैं, जैसे हमारे घर में हमारे पेरेंट्स आते हैं तो हम उनके, उनको प्रणाम करते हैं, पैर छू के उनको भोजन पानी देते हैं, उनको हम उनसे बातें करते हैं, उनके साथ सोते हैं, तो ये हुआ उनका अभिवादन करना। इसी प्रकार माँ है, माता की ममता को प्राप्त करने के लिए हम उनका अभिवादन करते हैं, यानी उनको प्रणाम करते हैं, उनकी सेवा करते हैं। अगर तीन चार दिन हमारे पेरेंट्स, हम पीरियड्स हो गए, वो हमारे घर आए और हम उनसे बातचीत ना करें, उनको खाना ना दें और हमारे घर पे और कोई है नहीं देने वाला, वो बना नहीं सकते, तो फिर क्या होगा? आप खुद सोचिए। इसी प्रकार यही होती है पूजा। दूसरी चीज़ होती है उपासना। उपासना यानी स्वयं के समक्ष वास करना।
आध्यात्मिक दर्शन कहता है कि हमारे अंदर ही प्रभु का वास है, लेकिन जब कर्मकांडीय पूजा की हम बात करते हैं तो इसमें जो सूक्ष्म शरीर होता है यानी जो इनविजिबल बॉडी होती है और स्थूल शरीर होता है यानी जो प्रैक्टिकल बॉडी होती है, इन दोनों की इन्वॉल्वमेंट बराबर होती है। जब हम ध्यान करते हैं, भगवान का आवाहन करते हैं, तो ये हम क्या करते हैं, सूक्ष्म तरीके से करते हैं, मानसिक रूप से करते हैं और यहाँ भाव ही मुख्य सूत्रधार होता है। बिना भाव के कोई पूजा होती ही नहीं है। लेकिन जब हम स्थूल पूजन की बात करते हैं, प्रैक्टिकल पूजन की, तो मैं कई तरह से आपको बताती हूँ कि भगवान का पूजन करें, पंचोपचार पूजा कीजिए, षोडशोपचार पूजा करिए। इन सभी पद्धति में हम प्रभु की सूक्ष्म उपस्थिति यानी भगवान प्रैक्टिकली हमारे सामने मौजूद हैं, किसी भी मूर्ति को हम ऐसा मान करके कि ये भगवान हैं, हम उनका पूजन करते हैं, उनकी स्थापना करते हैं, उनको स्नान कराते हैं, वस्त्र धराते हैं, श्रृंगार धराते हैं, भोग धराते हैं, इत्र सुगंध आदि से सेवा करते हैं। सूर्य भगवान को भी अर्घ देते हैं, सभी देव दे, देवी देवताओं की हम स्तुति करते हैं, प्रार्थना करते हैं, मंत्र भजन आरती करते हैं। ये सभी क्रम में भी भाव ही मुख्य है। भाव दैहिक है, आत्मिक है और मानसिक, तीनों होता है भाव। लेकिन जिस प्रकार आप कभी भी अपने प्रेम को, क्रोध को, घृणा को प्रकट कर सकते हैं, आप अपने दिमाग में किसी भी प्रकार के शुभ और अशुभ विचार ला सकते हैं, आप अपनी जुबान से कड़वे या मीठे वचन बोल सकते हैं। इसी प्रकार हमारे शास्त्रों में हमारे शंकराचार्य जी ने बताया है कि आप कभी भी, कहीं भी, किसी भी स्थिति में प्रभु का ध्यान, उनका चिंतन, उनका स्मरण, उनकी सुमिरन और मानसिक जप कर सकते हैं। यदि हम काम, क्रोध, लोभ, मोह, घृणा, द्वेष, जो भी ये सभी चीज़ें हम पीरियड्स में या मासिक धर्म माहवारी के दौरान अंगीकार कर सकते हैं, तो भला शुभ चिंतन और सुमिरन में क्या आपत्ति हो सकती है। जब भी किसी स्त्री या लड़की को मासिक धर्म आता है, उसके पूरे घर में क्या होता है, एक अजीब सा माहौल बन जाता है। ऐसे में लड़कियों को छुआछूत की बीमारी से पीड़ित होने की तरह व्यवहार किया जाता है। और जब किसी लड़की को पहली बार पीरियड्स आता है तो उसको लोग कैसे समझाते हैं, ज़्यादा भाग दौड़ नहीं करना, अचार को हाथ नहीं लगाना, पापड़ मत छूना, सब्जियां जहां आप उगा रखी है, प्लांट्स है वहां मत जाना, मंदिर से दूर रहना। और अगर कोई महिला शादीशुदा है, नई बहू है या बहू है, तो उसको पीरियड्स के दौरान इतनी मुश्किलें झेलनी पड़ती है, उसको किसी भी शुभ कार्य में, पूजा में शामिल नहीं किया जाता। एकदम जैसे कोई पापन है उसको एक साइड में खड़ा कर दिया जाता है। और इसी तरह मंदिर में पूजा पाठ आदि नहीं करने दिया जाता। दोस्तों, आखिर मासिक धर्म के दौरान महिलाओं को पीरियड्स में पूजा करने या शुभ कार्यों में शामिल होने से रोका क्यों जाता है, इस बात को बहुत ध्यान से समझें। हम सभी ईश्वर की रचना है और जो भी हमारा शरीर के अंदर बदलाव होते हैं वो सब भगवान की देन है।
चाहे वो माहवारी है, ये भी प्रकृति की देन है, और अगर महिला के अंदर ये क्रिया नहीं होती तो वो कभी माँ नहीं बन जाती, बन सकती। आप ये खुद ही सोच लीजिए, अगर कोई माँ नहीं बन सकती तो उसको लोग क्या कहते हैं, बांझ कह करके ताने मारते हैं। और कई बार तो इतना परेशान हो जाती है महिलाएं इस चीज़ से कि आत्महत्या तक के कदम उठा लेती है। एक तरह समाज ये कहता है कि महिलाएं पीरियड्स नहीं आएगी तो ये ठीक नहीं है, जब आ जाती है तो क्या बोलते हैं, ये अपवित्र है, इसको भगवान से दूर कर दो। पीरियड्स में पूजा ना करने देना एक टोटल अंधविश्वास होता है और ये अंधविश्वास हमारे दिमाग में अपनी जड़ें इतनी मजबूत कर चुका है कि इसके गलत या सही होने पर हम गौर भी नहीं करते। क्योंकि बचपन से क्या होता है, लड़कियों को इस नियम का पालन करते हुए जब होती है फर्स्ट टाइम तभी से 11 साल की उम्र में माँ समझा देती है, जब बच्चा पीरियड्स हुआ तो ये कुछ गलत हो रहा है। इसलिए नवरात्र के दौरान जब आप कोई भी पाठ करते हैं तो डर जाते हैं, सबसे पहले क्वेश्चन करते हैं कि दीदी हम पाठ करें कि नहीं, हम पूजा करें कि नहीं। दोस्तों, जब ये स्थूल परंपराएं और कर्म कांड की बात आती है तो मासिक धर्म में स्थूल उपक्रम यानी देव प्रतिमा का स्पर्श, स्थूल पूजन, मंदिर जाने या धार्मिक आयोजनों में शामिल होने की जो हमारी करंट परंपराएं हैं वो सलाह नहीं देती है। लेकिन ये बात सच है, हंड्रेड टू हंड्रेड परसेंट सच है कि हमारे धर्मशास्त्र में कहीं भी नहीं लिखा है कि महिलाएं माहवारी के दौरान पूजा नहीं कर सकती। कहीं नहीं बताया गया है कि पहले के ज़माने में क्या होता था, पीरियड्स से गुजर रही महिला को घर के एक कोने में बिठा देते थे। इसके पीछे उद्देश्य क्या होता था, छुआछूत नहीं, सिर्फ ये कि इस दौरान उनको आराम मिल सके, साथ ही उनकी साफ सफाई का पूरा ख्याल रखा जा सकते। क्योंकि पहले ज़माने में इतने सारे अच्छे से जो चीज़ें आजकल अवेलेबल है, सब पैड्स वगैरह, वो उस ज़माने में नहीं हुआ करती थी। पुराने ज़माने की स्त्रियां कपड़ों आदि से काम चलाया करती थी, लेकिन आज के दौर की बात और है, आज इसकी ज़रूरत नहीं है। अब हम घर में कोई अकेली स्त्री रह रही है और उसको अगर इस तरह से माहवारी आ जाए तो क्या वो अपने बच्चों को भूखा रखेगी, उनको खाना नहीं देगी? इसी प्रकार अगर घर में लड्डू गोपाल है, उनको भगवान मानकर या बालक मान करके उनको हमने घर में विराजमान करके रखा है, चार दिन तक कोई और नहीं है घर में और आप हैं घर में, आपको माहवारी है तो क्या आप उनको भोग देंगे या नहीं देंगे, ये आपको अब खुद सोचना है। निश्चित रूप से आपको पकाना ही पड़ेगा और इसे भोग लगाने के पहले हम तुलसी माता, दुर्वा आदि दे करके इसको पवित्र तो करते ही हैं, तो फिर इस दौरान भोग बनाने में भी कहाँ हर्ज आता है। माना जाता है पूजा में इस प्रकार का कोई नुकसान नहीं होता, खाली बस समझना चाहिए कि हमारे शास्त्रों में मनाही क्यों कही गई है, क्यों क्योंकि जब हम व्रत करते हैं तो डेली रूटीन से हटकर हमारा मन धार्मिक कार्यों में लगता है, इससे हमें एनर्जी मिलती है। साथ ही व्रत के दिन में हम संतुलित खाना खाते हैं, हमारे शरीर की सफाई होती है, दिमाग और मन शांत होते हैं। इसके अलावा ये भी माना जाता है कि नवरात्र के दौरान हम चटपटे खाने से दूर सादा खाना खाने से मन पर कंट्रोल कर पाते हैं, यानी कि सेल्फ कंट्रोल करना सीखते हैं। इन दिनों में व्रत करने वाले लोग सिर्फ फल, पानी, दूध ऐसी चीज़ों पे फलाहार पर निर्भर करते हैं। और जब माहवारी आती है तो माहवारी महिलाओं के लिए बिल्कुल प्राकृतिक तो होती है और गंदे खून की सफाई कई लोग कहते हैं कि होती है, लेकिन आपको अगर साइंटिफिकली मैं बताऊं ये चीज़ तो ऐसा नहीं होता है कि गंदा खून होता है और ना ही किसी प्रकार का इससे संक्रमण आदि होता है, ना ही कोई नकारात्मक तरंगे निकलती है जो कि वातावरण को दूषित करे। बस क्या होता है, इन दिनों महिलाओं को दर्द होता है, चक्कर आना, भूख लगना, कब्ज भी होता है काफ़ी सारी स्त्रियों को, और माहवारी के दौरान कुछ भी करना महिलाओं के लिए पॉसिबल नहीं होता। लेजीनेस आता है, पेट दर्द होता है, नकारात्मकता आती है उनके अंदर, कुछ लोगों का ब्लड प्रेशर कम हो जाता है और सिर्फ फल खाना और पानी पर निर्भर रहने से उनको चक्कर आकर के कमज़ोर होने की संभावना रहती है। कुछ महिलाओं में मूड स्विंग्स होते हैं तो चिड़चिड़ापन भी बढ़ जाता है। ऐसे में पीरियड्स के समय व्रत नहीं करें तो अच्छा, और करना चाहते हैं तो डॉक्टर की सलाह लेके करें। लेकिन ये समझ लें, आप मेडिकल के तौर से सोचे तो अलग बात है, बाकी धर्म शास्त्रों के हिसाब से पीरियड्स में कोई अशुद्धता नहीं होती। प्रकृति की देन है, हमें सहर्ष स्वीकार करना चाहिए इस चीज़ को और ये समझना चाहिए ये किसी भी हाल में छुआछूत का विषय नहीं है। जिस देश में, भारत देश में नीलांचल पर्वत के बीच बसी माँ कामाख्या देवी के रजस्वला के कपड़े, उनका रक्त प्रसाद के रूप में बांटा जाता है, उस देश में स्त्री के रजस्वला कपड़ों से घिन करना इस बात को झुटलाता है कि ये सभी छुआछूत की धारणाएं बिल्कुल गलत है। स्त्री का मासिक चक्र और ये मंदिर एक स्त्री की रचनात्मकता को दर्शाता है और ये बताता है कि स्त्री ही इस ब्रह्मांड की जननी है और हमें इनका सम्मान हर हाल में करना चाहिए। कामाख्या देवी की आराधना करके हमारे देश में हम कहीं ना कहीं इस अंदर में मानते हैं कि हम स्त्रीत्व की आराधना करते हैं, जो समाज के लिए एक बड़ी सीख है। फिर भी अगर आप मान्यताओं को ध्यान में रखते हुए आपके अंदर एक कड़ी सोच है कि नहीं हमें नहीं करना है तो आप नहीं करें। स्थूल पूजन यानी देवी देवताओं का स्पर्श नहीं करना चाहते तो ना करें, लेकिन इस दौरान व्रत रखकर आप मानसिक जप और पूजन करने में किसी प्रकार की दिक्कत नहीं होती। इस बात को आप अच्छे से समझ लें। ये सिर्फ जीवन चक्र का एक हिस्सा है। आज के लिए इतना ही दोस्तों। अपने फ्रेंड्स, फैमिली, मम्मी पापा, भाई बहन, बच्चे, खासकर बहू बेटियां से, आप बहनों से, अपनी माओ से इस बात को ज़रूर शेयर करें ताकि हम सभी एक चेंज समाज में ला सकें। धीरे धीरे आने वाली जनरेशन इस चीज़ को बचपन से ये समझते समझते बड़े ना हो कि ये घृणा का विषय विषय है। और कहीं ना कहीं जो हमारे बेटे, हमारे हस्बैंड्स या हमारे पिता या हमारे भाई जो ये सोचते हैं कि इस समय स्त्रियां अछूती हो जाती है, इस भावना से भी वो बाहर आ सके। आज के लिए इतना ही दोस्तों। खिलखिलाते रहें, मुस्कुराते रहें और सब्सक्राइब करके रखें ताकि आप और मैं आने वाले वीडियोस के थ्रू कनेक्टेड रह सकें। Love you all, take care. जय माता दी, बम बम भोलेनाथ की।